अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि जम्मू कश्मीर में हमारे अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ की जो एडमिशन्स हैं वो यहाँ पे चल रहे हैं। इस बीच जो हमारी एडमिशन प्रोसेस है वो दोनों सीयूईटी के कैंडिडेट्स को भी दी गई एडमिशन और उसके साथ साथ नॉन सीयूईटी के जो कैंडिडेट्स थे उनको भी एडमिशन दिया गया। बीस परसेंट सीट्स जो है वो नॉन सीयूईटी के लिए रखी गई और उसके साथ साथ एट्टी परसेंट सीट्स जो है वो सीयूईटी वाले कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे रखी गई। इस बीच जो है वो सीयूईटी की तो पहली मेरिट लिस्ट आ चुकी है और उसकी एडमिशन प्रोसेस भी यहाँ पर अब कल जो है वो कंप्लीट होने वाली है। और उसके साथ साथ जो नॉन सीयूईटी के कैंडिडेट्स हैं उनकी भी एडमिशन की प्रोसेस यहाँ पे चल रही है। वो अपनी कॉलेज की वेबसाइट और जेके एडमिशन्स का पोर्टल चेक करते रहना, वहाँ पे आपको लिस्ट आता रहेगा। वहाँ पे देखिए जो भी उसमें शेड्यूल आपका दिया गया है आप उसके अकॉर्डिंग अपनी एडमिशन प्रोसेस को कंप्लीट कर देना। अब देखिए यहाँ पे हमारी बात आ जाती है सेकेंड राउंड की, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने पहले राउंड में सीट जिनको अलॉट हुई थी उन्होंने सीट को अपग्रेड कर दिया था, वो दूसरे राउंड का यहाँ पे वेट कर रहे हैं। और उसके साथ साथ जिनकी पहले राउंड में सिलेक्शन नहीं हुई वो सारे कैंडिडेट्स भी यहाँ पे दूसरे राउंड का वेट कर रहे हैं। इस बीच दूसरे राउंड की यहाँ पे डेट्स आ चुकी हैं। इस वीडियो में मैं आपको दूसरे राउंड की सारी डेट्स बताऊंगा, कब आपकी अलॉटमेंट आ जाएगी, कब कंफर्म करना है, क्या कुछ करना है, वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे सीयूईटी कैंडिडेट्स के सेकंड राउंड के बारे में। ये राउंड जो है वो सीयूईटी के लिए, नॉन सीयूईटी के लिए अभी कोई अपडेट यहाँ पे नहीं है। नॉन सीयूईटी के लिए फिलहाल एक राउंड हो गया, अगर कुछ सीट्स बची तो दूसरा राउंड भी उसका ये लोग कर देंगे। बाकी आपको कहा गया कि आप जेके एडमिशन्स का पोर्टल रेगुलरली चेक करते रहिए। तो देखिए जो सीयूईटी की हमारी एडमिशन्स है उसमें जो आपका फ़ी का लास्ट डेट है वो यहाँ पे आपको आज रहने वाला है, ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी फोर को आपका फ़ी का लास्ट डेट रहने वाला है। और आज आपको डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन का लास्ट डेट है, ठीक। जिन कैंडिडेट्स ने अपनी सीट को फ्रीज़ कर दिया है वो आज अपने अलॉटेड कॉलेज में जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवा लें, अगर आपने नहीं करवाए हैं। और उसके साथ साथ जो आपको फ़ी है साढ़े नौ हज़ार या नौ हज़ार, उसकी लास्ट डेट जो आपकी है वो कल रहने वाली है, ठीक। फ़ी पेमेंट आपको ऑनलाइन ही करनी है, घर में बैठ के डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने के बाद। उस पर भी मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर आपको ऑलरेडी समझा दिया कैसे फ़ी पे करनी है, उस पर भी हम ज़्यादा डिस्कस यहाँ पे नहीं करेंगे। अब कल यानी कि ट्वेंटी फोर अगस्त को जो हमारा पहला राउंड है उसकी प्रोसेस सारी की सारी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी, चाहे अपग्रेड वाले हों चाहे आपका कन्फर्म वाले हों। अपग्रेड वालों को जो फ़ी दो हज़ार पे करनी है उसकी भी कल लास्ट डेट है, तो वो भी आप लोग जो है वो कल तक फ़ी अपनी दो हज़ार पे कर देना। अब देखिए उसके बाद हमारा जो 25 है वो सेकंड राउंड हमारा स्टार्ट हो जाएगा 25 अगस्त से। देखिए 25 अगस्त को क्या होगा, कॉलेज वाले देखेंगे कि हमारे पास कितनी सीट्स बची हैं, जितने कैंडिडेट्स को हमारे मतलब 80 परसेंट जो सीयूईटी वाले कैंडिडेट्स हैं जिनको हमारे कॉलेज में सीट मिली थी उसमें कितने कैंडिडेट्स ने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लिए और उसके साथ साथ फ़ी भी पे करी है, ठीक। जब आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा के फ़ी पे कर लोगे आफ्टर दैट आपकी सीट कैंसिल हो जाए, मतलब कंफर्म हो जाएगी। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा रहे हो चौबीस तक लेकिन फ़ी पे नहीं कर रहे हो तो आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, वो वैकेंट रहेगी। अगर आप डॉक्यूमेंट्स ही वेरीफाई नहीं करवा ले तो उस कंडीशन में भी आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, यानी कि ट्वेंटी फोर तक ये प्रोसेस चलेगा।
और ट्वेंटी फाइव को जो है वो कॉलेज वाले जो है वो चेक करेंगे कि हमारे पास कितनी सीट्स वैकेंट है, ठीक। और उसका यहाँ पे सीट मैट्रिक्स वो डिस्प्ले करेंगे, चाहे वो अपने पोर्टल पे करेंगे या जेके एडमिशन्स के पोर्टल पे आ जाएगा। जब आ जाएगा हम आपको बताएंगे किस कॉलेज में कितनी सीट्स हैं, वो इनको यहाँ पे डिस्प्ले करनी है अपनी सीट्स। वैसे कॉलेज वाले आप अपना यहाँ पे जेके एडमिशन्स पे नोटिफिकेशन जारी करेंगे कि हमारे पास किस कोर्स की कितनी सीट्स वैकेंट है, किस में क्या है, वो, वो आपको जो है वो हम उस टाइम समझा देंगे। उसके बाद जब पच्चीस अगस्त को यहाँ पे आपका सीट मैट्रिक्स आ जाएगा कितनी सीट्स वैकेंट है, दोबारा से आपको चॉइसेस फिलअप करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ नहीं करना है। उसके बाद क्या होगा कि ट्वेंटी सेवन अगस्त को जो है वो दोबारा से आपकी दूसरी लिस्ट, जिसको मेरिट लिस्ट भी और सिलेक्शन लिस्ट भी हम कहते हैं, वो यहाँ पे जारी कर दी जाएगी, जिसमें आपका फिर से आपको लॉगिन करके देखना पड़ेगा कि मुझे कौन सा कॉलेज और कौन सा कोर्स आपका मिला है अकॉर्डिंग टू आपका मेरिट और अकॉर्डिंग टू आपकी प्रेफरेंसेस और अकॉर्डिंग टू वैकेंसी स्टेट्स आपको अलॉट कर दिए जाएंगे, क्योंकि जिस हिसाब से सीट्स वैकेंट होंगी उसी हिसाब से मिलेंगी, जिस हिसाब से आपने प्रेफरेंस रखी होंगी उस हिसाब से मिलेंगी और जिस हिसाब से आपका रैंक होगा उस हिसाब से यहाँ पे आपको मिलेगा। तो मेरिट जो सिलेक्शन लिस्ट होगी दूसरी वो सत्ताईस अगस्त को आ जाएगी। इसके लिए आपको कोई भी दोबारा से चॉइस फिलिंग करने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। तो जो ही सिलेक्शन लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी उस टाइम क्या होगा कि कॉलेज वाले जितने भी हैं वो सारे कॉलेज वाले अपनी वेबसाइट और जेके एडमिशन्स के पोर्टल पे आपका काउंसलिंग का शेड्यूल यहाँ पे जारी करेंगे कि जो जिन कैंडिडेट्स को हमारे कॉलेज में एडमिशन हुआ है वो किस डेट को कौन कैंडिडेट आ जाएगा, किस डेट को, को किस मतलब सब्जेक्ट के कैंडिडेट्स को आना है काउंसलिंग और वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद आपको क्या काम कर लेना है, सत्ताईस अगस्त से लेके उनतीस अगस्त तक आपको अपनी सीट को फ्रीज़ कर देना है। सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस, तीन दिन का यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा। आपको अगर कॉलेज पसंद है तो आप अपनी सीट को कंफर्म कर दीजिए, ठीक। कंफर्म ही आपको करना पड़ेगा, फिर से आप अपग्रेड नहीं कर सकते, क्योंकि फिर उसके बाद हमारा तीसरा राउंड जो होगा वो स्पॉट वैकेंसी राउंड होगा, उसमें आपको दोबारा से प्रेफरेंसेस डालनी पड़ेगी, उसमें अपग्रेड वगैरह का कोई भी सिस्टम नहीं चलेगा, ठीक। इसलिए दूसरे राउंड में जो आपको सीट मिलेगी आपको वो कंफर्म करनी ही करनी है, उसमें अपग्रेड का कोई भी ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं रहेगा। तो आप लोगों ने अपनी सीट को कंफर्म कर दी, आपकी सीट होगी। अब आपको दूसरा प्रोसेस होगा, अगर आप सत्ताईस से उनतीस अगस्त तक अपनी सीट को कंफर्म नहीं कर रहे हो तो आपकी सीट जो है वो कैंसिल हो जाएगी ऑटोमेटिकली। फिर आप तीन दिन में नहीं की अपनी कंफर्म तो आपकी सीट डायरेक्टली कैंसिल हो जाएगी, फिर आपका एडमिशन यहाँ पे खत्म हो गया। अब देखिए उनतीस अगस्त तक आपको जब वो दूसरे राउंड की मतलब सीट आपने कंफर्म कर दी, उसके बाद यहाँ पे आपको क्या काम कर लेना है, इकतीस अगस्त यानी कि थर्टी फर्स्ट अगस्त से लेके दो सेप्टेम्बर तक आपको अपना अलॉटेड कॉलेज जो है वो वहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके हवाले से कॉलेज वाले नोटिफिकेशन भी जारी करेंगे, कभी कभी वो सब्जेक्ट वाइज भी बुलाते हैं, कभी वो रैंडमली भी आपको बुलाएंगे, यानी कि इन्हीं तीन दिनों में इकतीस, एक और दो सितंबर, ठीक, इकतीस अगस्त, एक सितंबर और दो सितंबर, ठीक, तीन दिन तक आपको डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन चलेगी। आपने डॉक्यूमेंट अपनी वेरीफाई करवा लिए, जो ही आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लोगे दो या चार घंटे के बाद आपके लॉगिन पोर्टल पर जो वो फ़ी का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक। उसमें आपको क्या काम करना पड़ेगा, आपकी कॉलेज की जो फ़ी है, चाहे आठ हज़ार हो, दस हज़ार हो, नौ हज़ार हो, जितनी भी फ़ी है वो आपको पे करनी है, ठीक। उसके लिए यहाँ पे आपको लास्ट डेट दी गई है तीन सितंबर, ठीक, तीन सितंबर तक आपको अपनी फ़ी पे करनी है। इकतीस मतलब अगस्त से डॉक्यूमेंट आप वेरीफाई करवा रहे हैं, जो ही वेरीफाई करवा रहे हैं तुरंत कुछ ही टाइम बाद आपका फ़ी का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। चार पाँच घंटे के बाद आपको फ़ी पे कर देनी है। अगर आपने डॉक्यूमेंट अपने वेरीफाई करवा लिए, फ़ी का लिंक आपका एक्टिवेट हो गया, लेकिन आपने अपनी फ़ी पे नहीं करी तो उस कंडीशन में आपकी सीट जो होगी वो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। इसलिए सारे स्टेप्स आपको एज इट इज़ करने और जो आपको प्रिस्क्राइब्ड टाइम दिया गया है उसी टाइम में अपने स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं। अगर आपने फ़ी अपनी पे कर नहीं करी तो उस कंडीशन में भी आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी और वो फिर स्ट्रे वैकेंसी में फिलअप यहाँ पे हो जाएंगी, यानी कि जिसको हम स्पॉट वैकेंसी राउंड भी यहाँ पे कहते हैं। उसके बाद जब आप अपने फ़ी पे करोगे तो आपकी सीट यहाँ पे कंफर्म हो गई और आफ्टर that आपकी क्लासेस वगैरह पंद्रह सितंबर तक यहाँ पे जारी स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप लोगों को अपनी क्लासेस वगैरह अटेंड करनी पड़ेंगी, तो हो गया आपका यहाँ पे कंफर्म, ठीक। तो ये थी आपकी दूसरे राउंड की डेट, सारा प्रोसेस दूसरे राउंड का जो मैंने आपको इस वीडियो में समझा दिया। इसके बाद हमारा तीसरा राउंड होगा जिसको स्पॉट राउंड कहते हैं। स्पॉट राउंड पर मैं डिटेल्ड वीडियो शाम तक डालूंगा, नहीं तो कल मैं डालूंगा उस पर वीडियो, वैसे मैं शाम को ही डालूंगा उस पर वीडियो। स्पॉट राउंड आपको समझा दूंगा और उसकी डेट्स भी आपको समझा दूंगा और उसके साथ साथ जो अपग्रेड वाले कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अपग्रेड किया है उन कैंडिडेट्स पे भी मैं जो है वो चार बजे तक वीडियो डाल के आपको समझा दूंगा क्या कुछ अपग्रेड का आपका प्रोसेस है, क्या फ़ी आपको पे करनी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल जो दूसरे राउंड का अपडेट था वो मैंने आपके साथ डिटेल में डिस्कस किया। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी किसी भी टॉपिक पे अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं, या कोई भी डाउट होगा आप मुझे बता सकते हैं, मैं उस पर डिटेल वीडियो डाल, डालने की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। बाकी ऐसी अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहो। यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, हर जगह हम आपको अपडेट्स टाइम टू टाइम देते रहेंगे।